1994 भारती राश्वपती श्री शंकरदयल शर्मा जी अधिकारी की यात्रा पर मस्कत का दौरा कर रहे थे और जब एर इंडिया का विमान उमान में उत्रा तो तीन दिल्चस्प घटनाये होई एक उमान किंग कभी भी किसी भी देश के गण मानने व्यक्तियों को रिसीव करने के लिए होई अडिय पर नहीं जाते हैं कभी नहीं लेकिन उमान का राजा राश्वपती को रिसीव करने के लिए होई अडिय पर आते हैं दो, जब फ्लाइट उतरी, तो राश्टपती जहाज की सीड़ियों से नहीं उतरे, बलकि उमान के राजा राश्टपती को उनकी सीट से रिसीव करने के लिए सीड़ियां चड़ कर जहाज में गए. ये भी पहली बार हुआ था. तीन, जहाज से उतरने के बाद शौफर खड़े रहते हैं, ड्राइवर्स जिनने हम कहते हैं, एक कार थी. लेकिन उमान किंग ने चालक को अलग करने के लिए इशारा किया. और उमान के राजा ने स्वैम उसकार को चलाया, जिसमें राष्टपती बैटे. बाद में जब समवाद दाताओं ने राजा से सवाल किया कि उन्होंने इतने सारे प्रोटोकॉल्स क्यों तोड़े? तो किंग ने जवाब दिया कि मैं श्री शर्मा को रिसीव करने के लिए हवाई अड़े पर इसलिए नहीं गया क्योंकि वो भारत के राष्टपती थे, बलकि मैंने भारत में अध्यान किया और कई चीज़ें सीखी. जब मैं पूने में पड़ रहा था, तब श्री शर्मा मेरे प्रोफेसर थे, और यही कारण है कि मैंने ये किया. दोस्तों, यही शिक्षक होने की सबसे बड़ी शक्ति है. शिक्षक होना अपने आप में इसलिए गारोपून माना जाता है. झाल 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